पावर यह वो पावर है धन का पावर पैसे का पावर यह पावर आदमी को अगर वो ललू है तो भी लालू-लाल बनाएगा अगर कमारा है तो भी शादी करवाएगा अगर पैसा है तो बाप बुड़ा हो गया तो भी पसंद किया जाएगा और बेटा नका रहा है तो भी स्विकार किया जाएगा समाज में कोई आदमी ही कितना भी बुद्धी मान हो अगर वो सला देगा ना तो लोग बोलेगे चुप रहे यार कहीं दिन बर मातों खातो रहे हैं और अगर कोई पैसे वाड़ा बोलेगा ना छोटी सी भोड़ो बढ़ा है तो भी बोली अरे पहला एनेरी बात तो सुनो इसलिए मैं कहुंगा मनी पावर बढ़ाओ यहां पर ग्रेस्त भी वही पूजा जाता है जिसके पास मनी पावर है और संत भी वही समाननिय होता है जो समाज में मनी पावर बढ़ाने का काम करता है धन का पावर बढ़ाओ और धन का पावर बढ़ेगा कैसे मैं कहूंगा मेरे एक सिद्धानत सीख लो और वो है मल्टिप्लाई क्या है money power बढ़ाने का नुस्खा multiply अगर आपके पास धन है आपकी तिजोरी में अगर सत्तर हजार उप्या पड़ा है उसे तिजोरी में मत रखो उसे अलमारी में मत रखो उसको invest करो और investment में अगर लगाओगे तो आने वाले छे महीने के बाद में कुछ तो पाओगे अरे बैंक में डालोगे तब भी सत्तर हजार के बदले में साथ सो तो लाओगे क्योल घर में पड़ा रहेगा तो सत्तर हजार का साथ हजार ही होना है उल्टा खर्चा हो जाएगा और तुम loss की तरफ जाओगे investment करो अगर हम चाहते हैं कि हम अपने धन को और बढ़ाएं तो मैं फिर कहूंगा उसे multiply करो कैसे जैसे है जैसे माननी जी कि अपने लोग दिन बर फल खाते हैं multiply कैसे करेंगे हर आदमी फल खाता है मैं कहूंगा एक बार तो multiply कर दे भई तो जिन्दगी बर फल खाता रहा आम जिन्दगी बर खाता है उसमें से कोई एक आम तुल निकाल ले उसकी गुठली दो पहुंच करके अपने पास रख ले और कहीं भी आते जाते किसी भी सड़क परी सही उसको multiply कर दे और multiply करने का तरीका है थोड़ा सा उसका गड़ा खोदो और जमीन में डाल दो तुम तो आगे बढ़ जाओगे तुमारी गुठली multiply हो गई आने वाले कल के लिए तुमने अपनी जिन्दगी में एक हजार आम खाएं होंगे पर कभी उसको multiply नहीं किया अगर घुठली भी बोध होगे तो multiply वाला काम शिरू हो गया अच्छा है अभी वैसे भी चात्रो मास चल रहा है चात्रो मास चल रहा है तो मैं कहूंगा ना पेड़ लगा हो ना भई अगर एक पेड़ कितने का नीम का पेड़ कितने का आता है कितने का पौधा 50-60 रुपे का वह भाई साब आपको सीधा खरीदा खर रहा है व्रिक्षा रुपन के लिए मिल जाता है ने इसलिए आपको लगता है 50-60 का है 50-60 रुपे में तो आम का पौधा आता है नीम का पौधा तो केवल 10 रुपे में आ जाता है आप तो केवल यह चात्रुमाज चल रहा है 11 रुपा खर्चा करो अपनी तरप से और 11 रुपा पता है कितने पेड़ा जाएंगे कितने आजाएंगे नीम के लगाओ तो 100 और आम के लगाओ तो 20 पर आप लगा करके कुद्रत के भरू से उसे छोड़ दो वो अपने आप अपनी जड़े पकड़ेगा कुद्रस से आकास से वो अपने आप अपनी ऑक्सिजन लेगा अपने आप कार्बन डाई ऑक्साइड लेगा जो उसे लेना है हवा पानी वो ग्रहन करेगा आप तो लगा कर चले गए पर वो आपके आ उसकी वजह से हाज जाए मिल गईए उसकी वजह से मुझे चाया मिल गईए अब कर आपकी पोति को चाया मिले तो हर आदमे पेड़ जरूर लोगा है यह पूंडिया जरूर कमाए हर आदमी पेड़ लगाए कित're सो लगता है कि हमें पेड़ कर सकते हैं हम इस चात्रमास में ज्यादा ना सही पर एक पेड़ तो हम जरूर लगाएंगे कितने लोग हैं कितने लोग हैं जो यह मन बना सकते हैं कि यह गवशाला बनाने से भी उतना ही पुण्यकारी है विद्याले बनाने जितना ही पुण्यकारी है देखता हूं वापस द जरूर लगाएंगे हात उपर करके बोलो एक पेड जरूर लगाएंगे जरूर लगाएंगे जरूर लगाएंगे तेग्यू जैसे ट्री कट हम लोगोंने प्लांट आगे से आगे बढ़ाया वैसे मनी का प्लांट आगे बढ़ाओ और अपने धन का उपयोग करो केवल उसे रखे मत रहो उसको multiply कैसे किया जा सकता है घर के पांस सदस्चे इकटे होकर बैठो और बताओ मेरे पास 60,000 है मेरे पास 20,000 है मेरे पास 30,000 है अपने इसको आगे कैसे बढ़ा सकते हैं हमारी अपने एक बच्ची रही है कल्याणी दुगड तो पूना की बच्ची थी पापा ने उसे ले जाकर के 50,000 रुपे दिये बोले बेटा ये अपने पास रख ले उसने का पापा जी वापस कब ले बच्ची ने उसने उस पैसे को लेकर के और मार्केट में लगा दिया छे महने बाद जब पापा जी ने उससे पूछा कि बेटा वो मैंने तुझे का था ना 50,000 दिया था चल वो ले किया बोले पापा जी अभी एक गंटा लग जाएगा आपको पैमेंट मिलने में बोले क् मैंने उसे मल्टिप्लाई करने के लिए मैंने उस धन को लगा दिया और वच्ची हमारी अपनी बच्ची है खुब सेवा मूरती है तो उसने हमें बताया बाप जी पापा जी ने मुझे दिये थे 50,000 और मैंने उनको वापस दिये थे 3,000,000 कितने दिये 3,000,000 आजकल के बच उधी का आप लोग उपयों कीजिए अपने डैवलप्मेंट के लिए अपने बच्चों का इस्तेमाल कीजिए और भाई जिस दिन बच्चे अगर हमारे लिए काम आने शुरू हो गए ना जिस दिन घर के चुहे भी हमारा साथ देने लग जाए तो समझ लेना कि विकास के द दिन आने लग गए हैं चीटी की तरह मेहनत करो और अगर चीटियों की तरह मेहनत करने शुरू कर दी तो एक दिन हाथियों का भी पेट बरने में सफल हो जाओगे मेरे भाई बेनों अपने धन को मल्टिप्लाई करो उसका सदूपयोग भी करो केवल इकठा करकर के ही मत गुटली बो बीच बो और ये वापस लोट कर आएगा राजानी अपने मंत्री से कहा वो क्या चीज है जिसे मैं आज देऊं उसका फल मुझे आज मिलेगा नमबर दो वो क्या चीज है जिसे मैं आज देऊं जिसका फल मुझे न अभी मिलेगा न परलोक में मिलेगा तीसरा प्रस्ण है मेरा कि मैं क्या वो चीज है कि जिसे मैं देऊं जिसका फल मुझे परलोक में भी मिलेगा बोले राजन अगर इसका जवाब चाहिए तो प्लीज मुझे एक लाख रुपे दे दीजिए एक सब्ता की मौहलत दीजिए मैं आपको बता देता हूँ वो क्या चीज है एक लाख रुपे दीए गए सब्ता के बाद में वो अपने साथ कहीं लोगों को साथ लेकर आया बोले राजन मुझे आपके प्रस्ण का जवाब देना है बोले क्या उसने कहा सर ये बैंक मैनेजर है मैं इसको अपने साथ लेकर रहा हूँ मैंने आपके द्वरा दीए गए पैसे में से पचीस जार रुपे इस बैंक में जमा करवा दिये हैं आप जब चाहे उसका ब्याज सहीत उप्योब कर सकते हैं ये वो धन है ये वो चीज है जिसे तुम आज दे रहे हो आज ही तुम्हें उसका फल मिल जाएगा तभी उसने एक निर्ट्यांगना को पास में बुलाया इदर आओ तो बुले कि ये वो महिला है जिस पर मैंने पचीस हजार रुपे खर्च किया मैंने साथ दिन शराब और शाबाब में मैंने भिताए हैं प्रभू इसका फल ना आज है और अगले जनम में है और तभी उसने अपने साथ आएवे पचीस बच्चों को आ ये कच्ची बस्ती के बच्चे थे वहाँ पर सब गंदे पड़े रहते थे मैंने इनको वहाँ से उठवाया सबको नहलाया दुलाया बाल कटिंग करवाई और सबको मैंने नई ड्रेस दिलवाई इसकूल में उनका मैंने दाखिला करवा दिया आज ये इस्टुडेंट बन बैंक में निर्त्यांगना में या इन बच्चों में किधर लगाना चाहिए राजा खड़ा हुआ खड़ा हुआ अपने मंत्री को गले लगाया और कहा कि आज तुने मेरे धन का सदुपयोग करने का मुझे तरीका बता दिया आज मुझे पता चल गया कि मेरा मनी पावर जो मै